Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों, एक बहुत बड़ी सरकारी नौकरी की भर्ती निकल चुकी है रेलवे की तरफ से। मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की तरफ से junior engineer and engineer post पर परमानेंट जॉब्स की वैकेंसीज आउट की गई है, जिसे कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। That is great opportunity for all Indian national student. जिसका भी सपना है आरआरबी जेई में जाने का, जूनियर इंजीनियर बनने का, उन सब के लिए ग्रेट अपॉर्चुनिटी ये दे रही है मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे। सैलरी बहुत अच्छी खासी मिलती है यार जेई में। चलिए डिटेल नोटिफिकेशन वाइज बताने वाले हैं। इतनी बड़ी सरकारी नौकरी निकली है, पोस्ट कौन कौन सी निकाली गई है, किस किस डिपार्टमेंट में वैकेंसीज होगी और मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की किस डिपार्टमेंट से भर्ती निकली है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे बड़ी बात मैं यही बता दूं आपको, यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की तरफ से विदेश में भी नौकरी मिल सकती है गाइस। जी हाँ, आपने सही सुना। चलिए स्टार्ट करते हैं। सो गाइज, ये है Official Notification. दो वैकेंसीज निकाली गई है, दोनों नोटिफिकेशन हमको आ, हम डीपली वाइज डिस्कस करेंगे, तो वीडियोस में ध्यान से बने रहिएगा। देखिए, वैकेंसी जो निकाली गई है वो निकाली गई है RITES की तरफ से। RITES जो है ना गाइस, वो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे का पार्ट है। काफ़ी सारे कैंडिडेट, मैंने एक वीडियो बनाई थी टेक्नीशियन की जो कि रेलवे से निकाली गई थी, बता रहा हूँ आपको। ये भर्ती निकाली गई थी टेक्नीशियन की जो कि आईटीआई पास वालों के लिए जॉब थे। तो कई सारी बुद्धिजीवी के लोग होते हैं, बोलते हैं रेलवे नहीं है, RITES रेलवे कैसे हो तो उन सब कैंडिडेट को नहीं पता होता है कि RITES से रेलवे। भैया जब रेलवे से निकलती वैकेंसी, जैसी बात नहीं कि सब सिर्फ रेलवे से ही भर्ती निकलती है तभी रेलवे में ज्वाइनिंग मिलती है। रेलवे की डिफरेंट डिफरेंट जोन से निकलती है वैकेंसीज। प्राइवेट नौकरी करके भी आप रेलवे की परमानेंट सरकारी नौकरी पा सकते हैं। बहुत सारे डिविजन्स होते हैं। उसी तरह से एक RITES डिवीजन है जो कि पार्ट है रेलवे का। ओके, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे इसे लीड करती है। ध्यान से देखो, रेलवे में जॉब आपकी लगने वाली है। यहीं पर वैकेंसीज निकाली गई गई। जितने भी स्टूडेंट हैं ज़रूर अप्लाई करना। काफ़ी सारे स्टूडेंट जो उस दिन comment कर रहे थे कि RITES क्या होती है, परमानेंट जॉब्स नहीं निकलती इससे कभी, रेलवे की कहाँ है वैकेंसी। तो भैया यही रेलवे की वैकेंसीज है। थोड़ा सा research करो, माइंड दौड़ाओ। आईटीआई बच्चे होते हैं ना, वो सबसे ज़्यादा भुसगोल होते हैं, कुछ नहीं समझते वो सब। उनको लिखा होना चाहिए आरआरबी, Railway Recruitment Board या आरआरसी, तभी अप्लाई करेंगे। अरे भाई ये सब भी रेलवे होता है। इरकॉन इंटरनेशनल हो गया, डीएफसीसीएल हो गया, सब रेलवे का ही पार्ट है। तो यहीं से वैकेंसीज रिलीज की गई है, ध्यान से देखना है स्टूडेंट। वैकेंसीज है इंजीनियर, इंजीनियर में देख सकते हैं जीओ टेक्निकल की पोस्ट है। नेक्स्ट इंजीनियर स्ट्रक्चरल इंजीनियर की रिक्रूटमेंट है। इंजीनियर में अर्बन इंजीनियरिंग वैकेंसीज है। इंजीनियर की आर्किटेक्चर, उसके बाद एसएचई एक्सपर्ट की रिक्रूटमेंट है। बेशक वैकेंसीज कम देखने को मिलेगी। सबसे अच्छी बात की जनरल में वैकेंसीज है, यानी कि सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। आप S T, S C, O B C, general कुछ भी हो, सब अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर वैकेंसीज की टेबल, वैकेंसी ज़्यादा नहीं है बेशक, क्योंकि इस पर वैकेंसी ज़्यादा वैसे भी नहीं निकलती। एज लिमिट देख लो, 18 साल से लेकर 32 साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। 1 मार्च 2023 को आपकी जो एज है वो काउंट की जाएगी। इसमें qualifications and experience and minimum qualifications को ध्यान से देखना।
सबसे पहले पोस्ट डिस्कस करने वाले जो जियो टेक्निकल की रिक्रूटमेंट है, चालीस हज़ार से एक लाख चालीस हज़ार आपको सैलरी मिलेगी। पहले मैं बता दूं ये परमानेंट जॉब है, स्टार्टिंग में ही बताया गया है recruitment of engineering professionals on regular basis. ये आपकी टोटली सरकारी नौकरी है और परमानेंट लगेगी। तो इसमें क्वालिफिकेशंस देखो, full time bachelor degree civil engineering से आपने कर रखी है तो अप्लाई कर सकते हैं, या फिर जियो टेक्निकल में डिग्री है आप एलिजिबल हैं। यहाँ पर एक्सपीरियंस टू ईयर की मांगी गई है। नेक्स्ट वैकेंसीज रिलीज की गई है स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग में भी, इसकी चालीस हज़ार से एक लाख चालीस हज़ार वैकेंसी है। घबराना नहीं, यहाँ पर डिप्लोमा वालों के लिए भी वैकेंसीज है। अगर आप I T I पास करके डिप्लोमा किए हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है full time bachelor degree civil engineering में आप अप्लाई कर सकते हैं, टू ईयर की एक्सपीरियंस। उसके बाद रिक्रूटमेंट है अर्बन इंजीनियरिंग की, सैलरी सेम है चालीस से एक लाख चालीस हज़ार। Full time bachelor degree apply कर सकते हैं। इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग या फिर फुल टाइम बैचलर डिग्री कर रखी है आपकी, आ, मास्टर डिग्री भी इन्वायरमेंटल में इंजीनियरिंग में कर रखी है तो भी आप एलिजिबल हैं। इसमें भी दो साल की एक्सपीरियंस मांगी गई है। नेक्स्ट वैकेंसीज निकल के आती है आपकी आर्किटेक्चर्स में, तो यहाँ पर फुल टाइम की डिग्री आर्किटेक्चर में या फिर मास्टर डिग्री है डिजाइनिंग और प्लानिंग अर्बेयर में तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, टू ईयर की एक्सपीरियंस। अब यहाँ पर डिप्लोमा कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इंजीनियर एस एच ई एक्सपर्ट में वैकेंसीज है चालीस हज़ार से एक लाख चालीस हज़ार। तो यही में आपकी जो इंजीनियर होगी, जो इंजीनियर होगी जो बैचलर डिग्री से किए हुए ना, उसकी जॉब लगेगी इंजीनियर्स में, और जो डिप्लोमा के स्टूडेंट हैं उसकी यहाँ पर जॉब लगने वाली है जूनियर इंजीनियर में। डिप्लोमा या फिर degree in industrial safety B BTech आपने कर रखी है, बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हैं। Qualifications like C S P certified safety professionals होता है, इसकी एक सर्टिफिकेट होनी चाहिए, प्लस टू ईयर की एक्सपीरियंस यहाँ पर कंपलसरी है, रिक्वायर्ड है। सब में एक्सपीरियंस टू टू ईयर की मांगी गई है, ज़्यादा इसमें नहीं है। देखिए गाइस यहाँ पर एक्ट 1956 को ये फॉलो करती है। तो यहाँ पर बैठे इसकी मैं बात करूँ अलग अलग रिटन टेस्ट के माध्यम से, क्योंकि रिटन टेस्ट के माध्यम से ही आपकी सिलेक्शन होगी। उसके बाद आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा और यहाँ पर आपकी एक्सपीरियंस के माध्यम से आपका पाँच परसेंट होगा, written test sixty percent, interview thirty five percent. तो ये आपका सिलेक्शन का जो पूरी प्रोसेस बताई गई है। देख लो गाइस, जो भी अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं, एप्लीकेशन फ़ी भी गौर करें। जनरल ओबीसी कैंडिडेट का छः सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी लगने वाला है, वहीं पर S T S C candidate का तीन सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी होगा, जो कि आपको यहाँ पर ऑनलाइन पेमेंट करनी है, क्योंकि फॉर्म जो है वो आपको खुद से ऑनलाइन अप्लाई करना है। Written test six different locations over India's में आपको छः लोकेशन चूज़ किया जाएगा जब फॉर्म भरोगे तो, और लोकेशंस में बता रहा हूँ क्या है। इंटरव्यू आपकी होगी, वो इंटरव्यू कंडक्टेड शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट को यहाँ पर वेन्यू का पता मिल जाएगी बाद में। ये छः लोकेशंस है इंडियाज़ में, यहीं पर आपको जो है एग्जाम्स देनी है। यहाँ पर देख सकते हैं सिलेबस के बारे में डिस्कस की गई है यार, तो एक बार चेक कर लें जो भी कैंडिडेट अप्लाई कर रहे हैं सो आराम से सब कुछ डिटेल में बताई गई है। तो कुछ भी डाउट नहीं होगी आपको। आ, मैं बात करूँ फॉर्म फिलअप की, तीन मार्च से स्टार्ट हो चुकी है और लास्ट डेट इसकी 27 मार्च 2023 तक होने वाली है। यहीं पे मैं बात करूँ कि इसकी फॉर्म फिलअप की सबमिशन जो RITES पोर्टल पे, इसकी भी 27 मार्च 2023 जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करनी है आपको, तो लास्ट डेट 27 मार्च 2023 है। अब जो भी कैंडिडेट इस वैकेंसीज के लिए एलिजिबल हुए फटाक से जाकर अप्लाई करो। वैकेंसी अच्छी है और परमानेंट जॉब्स की वैकेंसीज है, वो भी रेलवे में जेई और इंजीनियर की रिक्रूटमेंट निकली है, तो इसका बेनिफिट्स उठाए यार। ओके, और उसी तरह एक और नोटिफिकेशन रिलीज़ की गई है, मैंने बताया दो नोटिफिकेशन से ये, बट कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे है। वो मैंने जो जूनियर इंजीनियर की इंजीनियर बताई वो परमानेंट जॉब से, ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे है। कुछ यहाँ पे प्लानिंग सेक्शंस में रिक्रूटमेंट है, जैसे एस्टिमेटर की रिक्रूटमेंट है, क्वालिटी कंट्रोल सिस्टम में वैकेंसीज है, तो सेक्शंस इंजीनियर्स की रिक्रूटमेंट है रोलिंग स्टॉक में या फिर इंटीग्रेटेड टेस्टिंग्स में। इसकी एज जो है चालीस साल रखी गई है और यहाँ पर ग्रेजुएट इंजीनियरिंग अप्लाई कर सकते हैं। फोर ईयर की एक्सपीरियंस यहाँ पर डिमांड की गई है और रिलेवेंट एक्सपीरियंस थ्री ईयर की यहाँ पर मांगी गई है। तो लगभग लगभग आपकी है तो अच्छी खासी वैकेंसी, ये भी ख़राब वैकेंसीज नहीं है, बट यहाँ पर डिग्री के कैंडिडेट एलिजिबल है। मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से आपने कर रखी है या फिर ग्रेजुएट अपने सिविल से भी इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल इंजीनियरिंग है, आप अप्लाई कर सकते हैं। आपके लिए भी अच्छी वैकेंसीज आउट की गई है। इसकी यहाँ पर डेट की मैं बात करूँ तो ये भी सेम चीज़ होगा, यहाँ पर एक्सपीरियंस दस परसेंट मायने रखती है और इंटरव्यू नब्बे परसेंट, कोई भी रिटन एग्जाम इसमें आपकी नहीं होने वाली है। पे देखो यार, सैलरी बहुत अच्छी खासी मिलेगी। एक चीज़ है आपको यहाँ पर बहुत ज़्यादा सैलरी आपको देगी, देख सकते हैं तीन लाख छत्तीस हज़ार, ये आपका सी टी सी से फॉर डिप्लोमा होल्डर का, आपने डिप्लोमा कर रखी है तीन लाख छत्तीस हज़ार है और आपने मंथली बेसिस डिप्लोमा होल्डर का आप देख सकते हैं पंद्रह हज़ार चार सौ, लगभग बीस हज़ार पच्चीस हज़ार के करीब से आपको सैलरी मिलेगी। और डिग्री वालों के लिए लगभग लगभग तीस से पैंतीस हज़ार सैलरी मिलेगी और चार लाख पाँच लाख के करीब आपको सी टी सी यहाँ पर दी जाएगी। इसके लिए कोई भी एप्लीकेशन नहीं, फ़ी नहीं है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट वो बंदा अप्लाई इस फॉर्म के लिए कर सकता है। और यहाँ पर आपकी देख सकते हैं इंटरव्यूज़ के लिए जाना है, टोटली अहमदाबाद का लोकेशंस दिया गया है। इसकी भी फॉर्म देखो ऑनलाइन अप्लाई करना है, चार मार्च से स्टार्टिंग आज से शुरू हुई है और लास्ट डेट है इसकी चौदह मार्च 2023, ज़्यादा दिन टाइम नहीं है। डेट इंटरव्यूज है गाइस वो इशू की जाएगी आपकी चौदह मार्च 2023 को कॉल लेटर, और इंटरव्यू की जो डेट है इक्कीस मार्च को आपकी कंडक्ट करी जाएगी। तो ये चीज़ है, देखो जो भी कैंडिडेट है अप्लाई करो, अच्छी वैकेंसी है दोनों। वीडियो इस पर लगी हो please like share and subscribe करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।